स्वागत है एक बार फिर आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पीएस क्लासेस पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे crystallan jal तथा जल योजित लवण के बारे में। जी दोस्तों आज के इस वीडियो लेक्चर में हम जानेंगे कि वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन और hydrated salt kya hota hai. आइए स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम बच्चों बात करेंगे crystallan jal के बारे में, यानी वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन के बारे में ये क्या होता है। देखिए दोस्तों इसकी डेफिनेशन को समझने से पहले आप लोगों को मैं दो तीन एग्जांपल देकर आपको समझाता हूँ, फिर आपको क्लियर हो जाएगा कि हाँ ये crystallan jal होता क्या है। देखिए दोस्तों आप लोगों ने सर्फ देखा होगा, घर में जो सर्फ होता है जिसे हम बोलते हैं धावन सोडा यानी सोडियम कार्बोनेट, ठीक है। और बच्चों जो धावन सोडा होता है ना, जो सर्फ होता है, देखिए वो क्या होता है, एक पाउडर के फॉर्म में होता है, ठीक है, लेकिन उसके अंदर हमको जल दिखाई नहीं देता, यानी वो शुष्क अवस्था में होता है। जब आपका जो सर्फ होता है, ठीक है, जो धावन सोडा होता है, ठीक है, वो हमको एक सूखा पाउडर दिखाई देता है, बट वो सूखा पाउडर तो होता है लेकिन उसके अंदर बच्चों जल के दस अणु होते हैं, लेकिन वो दस अणु बच्चों हम लोग को दिखाई नहीं देते हैं। देखिए एग्जाम्पल देकर मैं आपको समझा रहा हूँ। देखिए मैं वही धावन सोडा की बात कर रहा हूँ जो आपके घरों में धोने के लिए यूज होता है, यानी सर्फ की बात कर रहा हूँ, धावन सोडा, ठीक है। इसका अगर हम बात करते हैं रासायनिक फार्मूला, तो फार्मूला होता है बच्चों इसका N A two C O three into ten H two O, ten H two, ये धावन सोडा का सूत्र होता है, सोडियम कार्बोनेट डेका हाइड्रेट, ठीक है, समझ में आ रहा है। अब ये जो जल के दस अणु हैं बच्चों, ठीक है, समझ में आ रहा है, तो इसी जल के दस अणुओं को बच्चों हम क्या बोलते हैं, crystallan jal बोलते हैं। लेकिन बच्चों सोडियम कार्बोनेट यानी धावन सोडा के अंदर बच्चों, ठीक है, ये जो जल है ना, ये जल, जल के दस मॉलिक्यूल हैं, ठीक है, ये शुष्क अवस्था में रहते हैं, ड्राई अवस्था में रहते हैं, लेकिन ये हमको दिखाई नहीं देते हैं। जैसे कि हम लोग को सर्फ देखते हैं ना, सर्फ, तो सर्फ क्या होता है, हमें एक पाउडर के रूप में दिखाई देता है, समझ में आ रहा है। लेकिन अगर वो जल के अणु अगर ये जल उसके अंदर दिखाई देता तो सर्फ गीला होता, लेकिन सर्फ हमें गीला तो दिखाई देता नहीं है, वो तो हमें सूखा पाउडर दिखाई देता है, समझ में आ रहा है आप लोग को मेरी बात, ठीक है। तो कहने का मतलब मेरा बच्चों ये है कि कुछ कंपाउंड यानी कुछ यौगिक ऐसे होते हैं, ठीक है, जो देखने में तो हमको ड्राई लगते हैं, यानी हमें देखने में तो शुष्क दिखाई देंगे, बट उसके अंदर जल रहता है। तो ऐसे कंपाउंड यानी ऐसे यौगिक जिनमें जो जल होता है बच्चों, ठीक है, जो हमको दिखाई नहीं देता बट उसके अंदर होता है, ठीक है, तो उसको बच्चों हम बोलते हैं crystallan jal. जैसे आपने फिटकरी की बात करते हैं, फिटकरी आप लोगों ने सभी ने देखी होगी, फिटकरी का जो फार्मूला होता है, देखिए फिटकरी की बात करते हैं तो फार्मूला होता है बच्चों इसका, देखिए के टू एस ओ फोर, ठीक है, ए एल टू, ठीक है, एस ओ फोर का होल थ्राइज होता है, ठीक है, साथ में बच्चों twenty four H two O यानी जल के चौबीस अणु होते हैं, जल के चौबीस अणु होते हैं, ठीक है। अब फिटकरी देखो बच्चों, एक क्या होता है, एक, एक हमको जब फिटकरी देखते हैं तो एक, एक डेली के रूप में होता है, यानी एक सॉलिड पदार्थ है फिटकरी, ठीक है, बट उसके अंदर हमें जल के अणु तो दिखते नहीं है, लेकिन जल के अणु उसके अंदर होते हैं। कितने अणु होते हैं, चौबीस अणु होते हैं फिटकरी के एक अणु के अंदर। ये पूरा फार्मूला बच्चों किसका फार्मूला है, फिटकरी का फार्मूला है, ठीक है। और ये फिटकरी हम बच्चों हमको ड्राई यानी शुष्क दिखाई देती है, यानी जल उसके अंदर हमें दिखाई नहीं देता, बट केमिकल तौर पर अगर जाएँ, ठीक है, इसका रासायनिक संगठन पर अगर जाएँ तो फिटकरी के अंदर बच्चों क्या होते हैं, जल के चौबीस अणु होते हैं। समझ में आ रहा आप लोग को मेरी बात, ठीक है। तो मैं आपको वही समझा रहा था बच्चों कि कुछ यौगिकों के, अब परिभाषा समझते हैं कि कुछ यौगिकों के क्रिस्टल शुष्क दिखाई देते हैं, यानी सूखे दिखाई देते हैं। जैसे आपका जो आपका सरफ होता है, ठीक है, ये आपका जो फिटकरी होती है ये हमको सूखी दिखाई देती है, शुष्क दिखाई देती है, परंतु वास्तव में उनमें कुछ जल के अणु संयुक्त रहते हैं, यानी जल के अणु कुछ शामिल रहते हैं। यह जल crystallan jal कहलाता है। समझ में आ रहा है? तो अगर हम सोडियम कार्बोनेट धावन सोडा की बात करते हैं, ठीक है, तो इसमें जो crystallan jal है वो कितना, जल के 10 अणु जो कहलाएंगे crystallan jal कहलाएंगे। ऐसे अगर फिटकरी की बात करते हैं तो बच्चे इसके अंदर जो 24 अणु आ रहे हैं, ठीक है, ये 24 अणु बच्चे क्या होंगे, crystallan jal कहलाएंगे। उम्मीद करता हूँ ये बात बच्चों आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी, ठीक है। चलिए देखिए आपको एक बार देखिए आगे समझाता हूँ जल योजित लवण क्या होते हैं, जल योजित लवण क्या होते हैं। देखिए दोस्तों, जैसे कि अभी हमने जाना कि कुछ यौगिक ऐसे होते हैं, ठीक है, जिनमें जल बच्चों रहता है लेकिन वो हमको दिखाई नहीं देता है, यानी वो ड्राई अवस्था में रहता है, शुष्क अवस्था में रहता है, ठीक है। तो समझ में आ रहा है? तो ये जो अणु हैं जिनके ये जो यौगिक हैं, ठीक है, जिनमें जल के अणु मिले हुए हैं, ठीक है, तो यही क्या कहलाते हैं बच्चों आपके, ये जल योजित लवण कहलाते हैं, ठीक है। यानी ऐसे लवण या ऐसे कंपाउंड या ऐसे यौगिक जिनमें जल के अणु, ठीक है, संयुक्त रहते हैं, ठीक है, तो ऐसे लवणों को बच्चों हम क्या बोलते हैं, ऐसे यौगिक को बच्चों हम बोलते हैं जलयोजित लवण को लवण कहते हैं, यानी डाई hydrated salt कहते हैं। परिभाषा को समझते हैं, देखिए परिभाषा क्या लिखा है, देखिए परिभाषा में लिखा है, देखिए वे यौगिक जिनमें जल के जल संयुक्त रहता है, यानी जल रहता तो है लेकिन हमको वो एकदम डायरेक्टली दिखाई नहीं देता। अगर हम उसके रासायनिक संगठन पर जाएं, ठीक है, तो हम जानेंगे कि हाँ बाकी इसके अंदर जल के अणु मॉलिक्यूल रहते हैं। तो वे यौगिक जिनमें, जिनमें जल संयुक्त रहता है जल योजित लवण कहलाते हैं, ठीक है। अब देखिए एग्जाम्पल समझिए, देखिए एग्जाम्पल मैंने देखिए यहाँ पे कई सारे लिख रखे हैं, क्या देखिए धावन सोडा, जैसे कि भी आपको बता रहा था सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट, इसका पूरा रासायनिक नाम हो गया, ठीक है। तो अब सोडियम कार्बोनेट यानी धावन सोडा वही सोडा मैं फिर से कह रहा हूँ जो सर्फ होता है, जैसे कपड़े की धुलाई होती है अपने घरों में, ठीक है। तो इसके अंदर बच्चों जल के 10 अणु रहते हैं, समझ में आ रहा है, लेकिन ये हमको एकदम दिखते नहीं है क्योंकि वो जो सर्फ होता है वो एक पाउडर की फॉर्म में होता है, उसमें जल के अणु दिखाई नहीं देते हैं, बट उसके अंदर जल के अणु होते हैं, वो कितने होते हैं, 10 होते हैं, समझ में आ रहा आप लोग को मेरी बात। तो ये क्या होगा बच्चों, एक जल योजित लवण होगा क्योंकि इसके अंदर दस, जल के 10 मॉलिक्यूल शामिल है इसके अंदर, ठीक है। ऐसी मैंने आपको बात कर देखिए कि फिटकरी के बारे में आपको बता रहा था। फिटकरी क्या होती है, K two S O four A L two S O four का whole thrice into twenty four H two O. तो फिटकरी के एक मॉलिक्यूल के अंदर, ये पूरा मॉलिक्यूल किसका बच्चों, फिटकरी का एक मॉलिक्यूल है, यानी फिटकरी का एक अणु है। अब इसके अंदर बच्चों 24 जल के अणु है, कितने, 24 जल के अणु हैं। तो ये जो 24 नंबर आ रहा है, 24 जल के अणु, ठीक है, तो ये बच्चों ये आपका जल योजित, ये जो होगा आपका, आपका ये होगा, ये होगा आपका crystallan jal, ये क्या होगा, crystallan jal होगा, ठीक है। और पूरा कंपाउंड क्या कहलाएगा, ये आपका बच्चों आपका कहलाएगा आपका जल योजित लवण कहलाएगा। समझ में आ रहा है आप लोगों को मेरी बात, ठीक है। तो आप इसमें यहाँ भी देख सकते हैं, देखो ये जो 10 जल के अणु आ रहे हैं तो ये तो जल योजित हो गया, यानी ये तो आपका क्या हो गया, ये तो हो गया आपका crystallan jal, ये 10 है ना, 10 से एच टू तो ये तो crystallan jal हो गया। लेकिन पूरे कंपाउंड की बात करते हैं, यानी पूरे लवण की बात करते हैं, तो ये बच्चा आपका जल योजित लवण हो गया क्योंकि इसके अंदर 10 मॉलिक्यूल आ रहा है। ऐसे ही आपका जो फिटकरी है बच्चों, ये भी एक जल योजित लवण है, इसके अंदर 24 जल के अणु रहते हैं। आगे देखिए, देखिए जिप्सम, यानी कैल्शियम सल्फेट, कैल्शियम सल्फेट है, ठीक है। अब देखिए इसके अंदर जल के दो अणु रहते हैं, जल के दो अणु रहते हैं, ठीक है। तो बच्चों ये भी क्या बच्चों एक जलयोजित लवण है। अब इसके अंदर जो crystallan jal है वो कितना है, ये ये आपका crystallan jal हो गया। जितने जल के अणु रहते हैं वो crystallan jal होता है, समझ में रहा। तो इसमें crystallan jal के कितने मॉलिक्यूल हैं, दस, इसमें कितने चौबीस, इसमें कितने दो। लेकिन पूरे कंपाउंड में तीनों कंपाउंडों की बात करते हैं तो तीनों ही कंपाउंड बच्चे आपके जलयोजित लवण हैं, क्योंकि तीनों में बच्चों हमें वाटर के मॉलिक्यूल देखने को मिल रहे हैं। तो आइए बच्चों आपको ये पूरी बात आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी कि आपका crystallan jal kya hota hai और जलयोजित लवण क्या होते हैं। देखिए एक बार मैं आपको फिर से रिवाइज करा देता हूँ कि आपका crystallan jal kya hota hai और जलयोजित लवण क्या होते हैं। चलिए देखिए समझाते हैं आप लोगों को। तो दोस्तों मैं आपको समझा रहा था कि देखिए कुछ यौगिक यानी कुछ कंपाउंड ऐसे होते हैं, यानी कुछ लवण ऐसे होते हैं, ठीक है, जो देखने में तो हमको सूखे दिखाई देते हैं, शुष्क दिखाई देते हैं, लेकिन उसके रासायनिक संगठन पर जब जाएं, ठीक है, तो उसके अंदर बच्चों जल के मॉलिक्यूल उपस्थित रहते हैं, ठीक है। तो किसी कंपाउंड के अंदर जितना जल उपस्थित रहता है बच्चों यही जल क्या कहलाता है, आपका crystallan jal कहलाता है। जैसे धावन सोडा यानी सर्फ के अंदर बच्चों जल के दस अणु रहते हैं, ठीक है, तो ये दस आ रहा है, दस अणु, दस एच टू ओ, ये crystallan jal.